हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है एक नए वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि नए मकान के अंदर जो इलेक्ट्रिकल का jirri work है वो किस प्रकार से किया जाता है, किस प्रकार से उसकी जो पाइपिंग की जाती है, जो स्विच बोर्ड है उसकी हाइट हमें क्या रखना है, फर्श लगने के बाद पहले क्या रखना है, फर्श रखने के बाद में हमारी जो हाइट है वो क्या होने वाली है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं। अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा कि आपको बेड पॉइंट की साइड पे लेना है या जो आपका मेन बोर्ड है वो किस साइड पे लेना है, टीवी का पॉइंट की साइड पे लेना है। अगर आप इलेक्ट्रिशियन नहीं है, अगर पार्टी है, आपके नए मकान का काम चल रहा है, तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। क्योंकि अगर आपके मकान के अंदर कोई इलेक्ट्रिशियन कार्य करता है तो वो आपको किस प्रकार से काम करके दे रहा है, किस हाइट पे बोर्ड रख रहा है, ये आपको जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। तो दोस्तों आप सभी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा पूरा वीडियो देख पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं हमें कि मकान के अंदर जो पॉइंट है वो किस प्रकार से हमें देना है और किस प्रकार से हमें jirri work करना है।
तो देखिए ये मकान का मेन एंट्रेंस है। तो यहाँ से जैसे ही हम अंदर जाएंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो पाइप डाले हुए हैं। तो देखिए एक पाइप जिसके अंदर जंक्शन लगा है, तो ये हमारा यहाँ से फैन बॉक्स से देखिए पाइप आया हुआ है। ये फैन बॉक्स से पाइप यहाँ जंक्शन के अंदर डायरेक्ट डाला हुआ है और ये पाइप देखिए डायरेक्ट हमारा यहाँ पे स्विच बोर्ड लगेगा और स्विच बोर्ड से देखिए ये पाइप डायरेक्ट फर्श के अंदर यहाँ आ रहा है। देखिए दूसरा पाइप भी यहाँ से हमने जो मेन लाइन एमसीबी बॉक्स है उसकी मेन लाइन के लिए डाला हुआ है। तो ये मेन लाइन के लिए पाइप वापस डायरेक्ट यहाँ से होता हुआ फर्श के अंदर जा रहा है। फिर दोस्तों देखिए यहाँ जंक्शन से देखिए एक पाइप हमने यहाँ पे लिया है। तो यहाँ से देखिए एक टू वे के लिए लाइन ऊपर जा रहा है सीढ़ियों के लिए, और एक देखिए यहाँ से जो लाइन आया है तो यहाँ देखिए एक स्विच बोर्ड लगेगा और यहाँ पर देखिए एक पाइप फर्श में दिया गया है। तो यहाँ यहाँ जो है टैंक का मोटर लगेगा, तो इसके लिए हमने ये पाइप बेंड यहाँ पे ड्रॉप किया हुआ है। फिर दोस्तों देखिए यहाँ से एक पाइप और उस तरफ जा रहा है। तो देखिए सीढ़ियों के अंदर एक बल्ब का पॉइंट दिया गया है, तो उसका स्विच बोर्ड हम वहाँ पे भी लगा सकते हैं या फिर हम इसका स्विच बोर्ड यहाँ पर भी लगा सकते हैं। फिर दोस्तों देखिए यहाँ पर जो दो हमने दो बैंड डाले हुए हैं फर्श के अंदर, तो ये दोनों बैंड क्या होगा दोस्तों, एक बैंड हमारी जो मेन लाइन के लिए है और एक बैंड रहेगा हमारा घंटी की लाइन के लिए। तो देखिए जैसे ही हम यहाँ से फर्श से होते हुए यहाँ देखिए एक कॉलम खड़ा होगा, तो यह कॉलम के अंदर जब यहाँ फाटक लगेगी तो फाटक के यहाँ पर देखिए कि बेल स्विच हमें लगाना है। तो ये फर्श से होता हुआ यहाँ पर कॉलम में आएगा। फिर दोस्तों देखिए एक पाइप हमारा लगेगा मीटर का, तो मीटर का जो लाइन है वो फर्श से होता हुआ हमारा जाएगा देखिए वहाँ कॉलम के पास में। तो कॉलम के पास में हमारी एक ईंटों की दीवार खड़ी होगी, तो वहाँ पर ये पॉइंट जाने वाला। फिर दोस्तों जैसे ही हम इसके अंदर चलते हैं तो अंदर
देखिए यहाँ हमारा एक ड्राइंग रूम है। तो ड्राइंग रूम से देखिए सामने की दीवार पे हमने जो छत से एक जेबी लगाया है, तो जेबी की जो हमने छत से जो डाउन हाइट रखी है वो लगभग 18 इंच है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में यहाँ से हमने एक पाइप लिया है और ये पाइप यहाँ पर हमने ड्रॉप किया है, यहाँ छोड़ा हुआ है। तो यहाँ एक स्विच बोर्ड लगेगा। तो इस स्विच बोर्ड की जो हाइट रहेगी जो फर्स्ट लेवल से वो रहेगी
जो अभी जो इसकी हाइट है वो है चार फीट नौ इंच। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में जो फर्श लगने के बाद में जो फर्श फिनिश हो जाएगा, तीन इंच का जो फर्श का मार्जिन रहता है वो इसके अंदर हमने छोड़ा हुआ है। तो इसके बाद में जब फर्श लगने के बाद में जो इसकी हाइट होगी वो होगी दोस्तों चार फीट छः इंच की इसकी हाइट रहने वाली। ये हमारा मेन बोर्ड है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में देखिए दूसरी वाली दीवार के ऊपर हमने एक जेबी लगाया हुआ है, केवल उधर कोई दीवार के ऊपर पॉइंट नहीं है तो ओनली फॉर जेबी लगाया हुआ है। तो जो जेबी की हाइट है वो भी 18 इंच की है। सभी जेबी की हाइट हमें 18 इंच रखना है, या फिर हम 21 इंच भी ले सकते हैं। अगर पीओपी होता है तो आप इसे और डाउन कर सकते हैं। मान लो अगर पीओपी हो रहा है तो एक फीट नीचे पीओपी आएगा, तो आप इस जेबी को थोड़ा और नीचे भी ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में देखिए दूसरी वाली दीवार के ऊपर भी हमने इसी प्रकार से एक बैंड यहाँ पे गिराया हुआ था छत से, तो यहाँ पर देखिए हमने जेबी लगाया हुआ है। ठीक है ना, जेबी से जेबी से देखिए एक पाइप यहाँ नीचे की तरफ हमने यहाँ पे डाला हुआ है स्विच बोर्ड के लिए, तो एंटर होते से यहाँ से एक स्विच बोर्ड रहेगा, तो यहाँ से लाइट ऑन ऑफ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस स्विच बोर्ड की जो हाइट है वो भी चार फीट नौ इंच भी रखी है। फिर दोस्तों देखिए कैम जो कमरा है, तो कमरे की जो वापस से दूसरी वाली दीवार है उसके ऊपर केवल जेबी का पॉइंट लगाया गया है। ठीक है दोस्तों, तो पूरे कमरे के अंदर हमने दो बोर्ड लगाए हैं, दो दीवार के ऊपर और दो दीवार के ऊपर हमने ओनली फॉर जेबी लगाया हुआ है। फिर दोस्तों इसके बाद में देखिए जैसे ही हम एंटर करते हैं हॉल के अंदर, तो एंटर करते से ही देखिए इस दीवार पे एक स्विच बोर्ड लगा हुआ है। तो देखिए वहाँ से ऊपर जो बेंड गिराया हुआ था वहाँ से जेबी लगाया है। जेबी लगाकर यहाँ पे देखिए यहाँ स्विच बोर्ड के लिए हमने एक पॉइंट लिया है, तो ये हॉल का मेन स्विच बोर्ड रहेगा। तो यहाँ से सारी हॉल की जो लाइन है वो यहाँ से ऑपरेट होने वाली है। ठीक है दोस्तों, इसकी जो हाइट है ये भी मेन बोर्ड है, तो इसकी जो हाइट है चार फीट नौ इंच रहने वाली है। फिर देखिए दूसरी वाली दीवार पर केवल हमने वहाँ पे जेबी लगाया हुआ है। फिर इसकी जो दूसरी दीवार है उसके ऊपर देखिए यहाँ पर दो पाइप आ रहे हैं, तो देखिए एक पाइप के अंदर देखिए जेबी लगा हुआ है, तो जेबी लगाकर हमने ये पॉइंट लिया है नीचे की तरफ, और यहाँ पे भी एक बोर्ड लगेगा, तो इस बोर्ड की जो हाइट रहेगी वो रहेगी चार फीट नौ इंच। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद में यहाँ से देखिए एक बेंड लेके हमने यहाँ डाला हुआ है, तो ये रहेगा टीवी का बोर्ड। ठीक है दोस्तों, तो टीवी का बोर्ड रहेगा, तो सप्लाई तो हमें इस बोर्ड से यहाँ मिल जाएगी। इसके बाद में जो हमारा टीवी की वायरिंग होगी वो देखिए उसके लिए हमने यहाँ छत के अंदर से एक पाइप छोड़ा हुआ था, तो पाइप से देखिए यहाँ बोर्ड के अंदर ये पाइप यहाँ पर आ रहा है। तो जो इसकी हाइट है दोस्तों, जो फर्श से जो इसकी हाइट रखनी है हमें, वो रखनी है हमें लगभग सवा तीन फीट। कोई पैनल बनता है एलसीडी पैनल, तो उसके अंदर जो हाइट है इसकी थोड़ी कम हो जाती है। अगर एलईडी पैनल नहीं बन रहा है तो आपको जो हाइट है वो सवा तीन फीट ही छोड़ना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में देखिए इस साइड में अभी ये बकरा है ऊपर, तो यहाँ इधर कोई पॉइंट नहीं है इसके अंदर। यहाँ देखिए लेट बात है, तो लेट बात के लिए देखिए यहाँ यहाँ से सप्लाई आ रही है। तो देखिए यहाँ एक गैलरी है, तो यहाँ से देखिए एक स्विच बोर्ड उतारा हुआ है और यहाँ पे एक जेबी लगा हुआ है। तो जेबी से देखिए यहाँ वॉश बेसिन है हाथ धोने के लिए, तो इसके लिए यहाँ पर एक स्विच बोर्ड दिया गया है और यहाँ से बैंड हमने डायरेक्ट जो बाथरूम के अंदर दिया गया है सप्लाई के लिए। ठीक है, तो देखिए यहाँ बेंड आ रहा है तो यहाँ स्विच बोर्ड लगेगा और स्विच बोर्ड से देखिए एक जेबी लिया है हमने, तो ये जेबी लगा हुआ है, तो ये वाश बेसिन के लिए जेबी लगेगा। यहाँ पे भी अंदर एक छोटा वाश बेसिन लगेगा। और इसके बाद में देखिए एक जेबी हमने यहाँ लगाया है और यहाँ जेबी से पाइप लेके हमने इधर की तरफ शिफ्ट किया है इसको, ठीक है। तो ये देखिए टॉयलेट रहेगा, तो टॉयलेट के लिए वो जेबी हो गया है। फिर इसके बाद में देखिए इधर की साइड में बाथरूम है, तो बाथरूम के अंदर भी देखिए हमने यहाँ पर ये जो बैंड आया है तो ये बाथरूम की लाइट का पॉइंट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में बाथरूम के अंदर गीज़र का पॉइंट, तो गीज़र का पॉइंट देखिए यहाँ पे लगाया हुआ है। तो इधर से देखिए अभी ये जो जेबी लगी हुई है यहाँ से हमारी पाइपिंग इधर की तरफ नहीं आ सकती, क्योंकि यहाँ पर चार इंची के पाइप आ रहे हैं, तो इसके पीछे जीरी नहीं हो सकती है, इसलिए हमने इस पाइपिंग को यहाँ से लिया है। देखिए यहाँ से हमने पाइप लिया है और यहाँ से देखिए यहाँ क्रॉस करवाया गया है। तो यह जो प्लम्बर भैया ने यहाँ से देखिए क्रॉस बैंड लगा के यहाँ से पाइप को सेफ तरीके से निकाला हुआ है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में देखिए यहाँ पे बैंड लगा के हमने जो पीछे का कमरा है उस कमरे के अंदर जो स्विच बोर्ड के अंदर ये पाइप दिया हुआ है। तो हम पीछे के कमरे में आ जाते हैं। तो जैसे ही हम पीछे के कमरे के अंदर एंटर करते हैं तो एंटर करते से ही देखिए यहाँ पर एक स्विच बोर्ड दिया गया है, जिसके अंदर देखिए हमारा जो गीज़र का बोर्ड है वो यहाँ आ रहा है। इसका बैंड देखिए टेप लगा के हमने यहाँ पे छोड़ा हुआ है। आप इस प्रकार से अगर दीवार से बैंड को क्रॉस करवाते हैं तो उसके सामने आपको टेप ज़रूर लगाना, नहीं तो जैसे ही प्लास्टर होगा तो उस बैंड के अंदर मसाला चला जाएगा और वो बैंड आपका चौक हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से देखिए ऊपर से ये पाइप आ रहा है, वहाँ जेबी लगाया हुआ है और जेबी लगाकर यहाँ हमने बोर्ड दिया है। तो बेडरूम के लिए देखिए यहाँ पे ओनली फॉर दो टू वे स्विच लगेंगे, ठीक है दोस्तों। एक फ़ैन का टू वे लगेगा और एक अब लाइट का टू वे लगेगा, ठीक है दोस्तों। केवल टू वे का स्विच ही लगेगा। फिर इसके बाद में देखिए इस वाली दीवार के ऊपर हमने बेड पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ इधर बेड लगेगा। तो सेम वही पोजीशन पे है दोस्तों। देखिए वहाँ से बेड ड्रॉप किया हुआ है, तो बेड ड्रॉप से देखिए वहाँ पर हमको जेबी लगाना है। जेबी लगाकर वहाँ से हमने बेड लगा के यहाँ पॉइंट उतारा हुआ है नीचे की तरफ, ठीक है दोस्तों। जो, जो बेड का पॉइंट है, इस बेड की जो पॉइंट की हमें हाइट लेनी है वो क्या दो फीट या एक फीट नौ इंच भी रखना है। कई जगह एक फीट नौ इंच रखा जाता है, या फिर अगर आप बड़ा बोर्ड लगा रहे हैं तो उसके लिए आपको दो फीट की हाइट रखना है। तो जो आपका जो बेड है तो बेड से जो स्विच बोर्ड का जो नीचे का पॉइंट है वो आपको एक फीट नौ इंच की हाइट पे आराम से मिल जाएगा। तो जो आपको बेड पॉइंट है तो बेड पॉइंट की हाइट आपको फर्श से सवा दो फीट रखना है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में आपको दो फीट की हाइट पे यह बोर्ड मिल जाएगा फर्श लगने के बाद में, ठीक है दोस्तों। फिर इसके बाद में देखिए इस वाली दीवार के ऊपर देखिए बाथरूम है उधर, तो बाथरूम के लिए भी हमने लाइन दिया हुआ है। तो देखिए ऊपर की तरफ देखिए जंक्शन लगा हुआ है, जंक्शन लगा के पाइप हमारा यहाँ पे नीचे आया हुआ है, ठीक है दोस्तों। नीचे से देखिए एक पाइप हमारा बाहर की तरफ जा रहा है, तो जो बाहर की तरफ पाइप जा रहा है वो देखिए कूलर का है। तो ये विंडो है, तो विंडो के अंदर कूलर लगेगा, तो इसके लिए देखिए बाहर की तरफ एक पाइप दिया हुआ है, वहाँ एक दो मॉडल का बॉक्स लगेगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में यहाँ पर देखिए ऊपर से ये पाइप आया हुआ है, इसके बाद में देखिए कूलर का पाइप आया हुआ है और अंदर की तरफ से एक बेंड बाहर की तरफ आया हुआ है। तो जो बाथरूम का स्विच बोर्ड है वो यहाँ पर लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो बाथरूम का स्विच स्विच बोर्ड है वो हम अंदर की तरफ नहीं दे रहे, क्योंकि देखिए बाथरूम छोटा है तो जैसे ही शावर चलेगा तो बोर्ड गीला हो जाएगा और करंट आने के चांस ज़्यादा है। अगर बाथरूम बड़ा है तो बड़े बाथरूम के अंदर आप स्विच बोर्ड अंदर की तरफ दे सकते हैं, छोटा बाथरूम है तो आपको जो स्विच बोर्ड है वो बाहर की तरफ ही देना है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही हम बाथरूम में आते हैं तो देखिए यहाँ से जो बेंड है वो बाहर की तरफ गया हुआ है लाइन के लिए। फिर देखिए यहाँ से एक जंक्शन लगाया है बल्ब के लिए, फिर देखिए दूसरा जंक्शन वहाँ पर लगाया है तो वो एग्जॉस्ट फैन के लिए, बाथरूम का एग्जॉस्ट फैन लगेगा तो उसके लिए जंक्शन वहाँ पे लगाया गया है। फिर दोस्तों वहाँ से देखिए एक पाइप लेके यहाँ पर गीज़र के लिए छोड़ा हुआ है, तो यहाँ एक गीज़र के लिए बॉक्स लगेगा। तो नॉर्मल छोटा बाथरूम है तो इस प्रकार से आपको फिटिंग करनी है, बड़ी ईजी तरीके से फिटिंग है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में चलते हैं हम दूसरे कमरे की तरफ। तो देखिए इस कमरे में जो ये दीवार है तो इस दीवार के ऊपर देखिए यहाँ एक पॉइंट लिया हुआ है हमने, यहाँ एक पॉइंट देना था लेकिन वो कैंसिल हो गया है तो इसलिए हमने इसको छोड़ दिया है। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद में आ जाते हैं हम दूसरे कमरे के अंदर। तो सेम दूसरे कमरे में भी यही है। तो इस कमरे के अंदर जैसे ही हम एंटर करते हैं तो देखिए यहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ देखिए वार्डरोब आ रही है और वार्डरोब है, वार्डरोब के पास में एक बोर्ड दिया गया है। देखिए बोर्ड को ऊपर से जेबी लगाकर यहाँ पर उतार दिया गया है। तो यहाँ दो टू वे के स्विच लगेंगे और उसके बाद में दोस्तों देखिए यहाँ पर देखिए बेड पॉइंट है, तो बेड पॉइंट की जो हाइट है हमने ली है कम से कम सवा दो फीट। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में देखिए वहाँ से अब वहाँ उधर की साइड में हमने कोई पॉइंट दिया हुआ नहीं है, लेकिन देखिए वहाँ पे देखिए एक प्लस का निशान बनाया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो प्लस और इसके बीच में लगभग आपको सात फीट का बेड लेके चलना है, तो छः फीट का बेड बनता है। उसके बाद में देखिए छः छः इंच का जो हमें बेड से थोड़ा स्विच बोर्ड को दूर रखना है, या आप इसको साढ़े सात फीट भी रख सकते हैं अगर कमरा बड़ा है तो साढ़े सात फीट या पौने आठ फीट भी इसको रख सकते हैं, switch board to switch board की दूरी। ठीक है दोस्तों, तो कमरे का आपको सेंटर कर लेना है। सेंटर के बाद में आपको साढ़े तीन फीट इधर ले लेना है और साढ़े तीन फीट इधर ले लेना है। ठीक है, उसके बाद में आपका जो पाइप है उसको वहाँ पर ड्रॉप कर देना है और जो फर्श से जो हाइट रखनी है वो आपको रखनी है दो फीट। ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद में देखिए बेड के बाद में देखिए इधर की साइड में हमारा एक पाइप आ रहा है, तो यहाँ से देखिए जंक्शन लगाया हुआ है, जंक्शन लगाकर एक बाहर की तरफ पॉइंट बाहर निकाला हुआ है। तो बाहर एक गैलरी है, तो गैलरी की लाइट के लिए हमने वो पॉइंट वहाँ से बाहर निकाला हुआ है। फिर देखिए यहाँ पर जंक्शन है, जंक्शन से एक बैंड हमने यहाँ पे नीचे दिया हुआ है और वहाँ देख सकते हैं एक सैनिटरी का पाइप आ रहा है नल का, तो वहाँ पे देखिए एक एसी की लाइन लगेगी, वहाँ एसी लगेगा, तो एसी का स्विच बोर्ड भी यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर हम एक स्विच बोर्ड लगाने वाले हैं और उसी स्विच बोर्ड से देखिए यहाँ पर एक कूलर का पॉइंट भी दिया गया है बाहर की तरफ। अगर कूलर लगता है तो कूलर भी लगा सकते हैं, अगर एसी लगाना चाहे तो एसी भी लगा सकते हैं, दोनों ऑप्शन इसके अंदर दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर हम जो नॉर्मल स्विच बोर्ड है तो नॉर्मल स्विच बोर्ड की हाइट के ऊपर ही हम स्विच बोर्ड देने वाले हैं। देखिए यहाँ पर निशान किया हुआ है, तो नॉर्मल जो स्विच बोर्ड है चार फीट नौ इंच नौ इंच की हाइट पे ही ये स्विच बोर्ड हम यहाँ पर देने वाले हैं। फिर इसके बाद में ये देखिए कूलर का पॉइंट हमने यहाँ नीचे दिया है। कूलर का पॉइंट आपको जैसा दीवार मिले या जो कंडीशन मिले उस कंडीशन के ऊपर दे सकते हैं। अगर नीचे की दीवार मिल रही है तो आप नीचे की साइड में दे सकते हैं, अगर आपको ऊपर दीवार मिल रही है तो ऊपर भी दे सकते हैं, उसका कोई हाइट का ऐसा कुछ है नहीं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में अंदर चलते हैं तो ये देखिए एक स्टोर है। तो स्टोर के अंदर देखिए यहाँ हमने एक इन्वर्टर का पॉइंट प्लान किया है यहाँ पे। तो जो इन्वर्टर का पॉइंट है उसकी जो हाइट रहेगी वो फर्स्ट लेवल से डेढ़ फीट की हाइट पे आपको इसको रखना है। ठीक है, और यहाँ पर एक स्विच बोर्ड भी लग जाएगा। तो यहाँ चार फीट नौ इंच की हाइट के ऊपर यहाँ एक स्विच बोर्ड लगेगा। तो इस स्टोर की लाइट, एक लाइट छत में दी गई है और एक लाइट दीवार पे दिया गया है, तो उसका स्विच बोर्ड यहाँ लग जाएगा और साथ ही इसके नीचे इन्वर्टर का पॉइंट भी यहीं पर लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में ये गैलरी है। तो गैलरी के अंदर देखिए वहाँ नल के पॉइंट दिए गए हैं और वहाँ हमने देखिए कूलर का पॉइंट छोड़ा हुआ है उस कमरे के लिए। ठीक है दोस्तों, इधर का कंप्लीट हो गया है। तो अब चलते हैं हम किचन की तरफ। तो किचन में भी हमने किस प्रकार से पॉइंट इसके अंदर दिए हुए हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ किचन से एंटर करते हैं तो एंटर करने पर देखिए यहाँ पर एक वॉश बेसिन दिया गया है। तो वॉश बेसिन के लिए यहाँ पे एक स्विच बोर्ड दिया गया है। ठीक है, इसके बाद में जैसे ही हम किचन के अंदर एंटर करते हैं तो किचन के अंदर एंटर करते से ही देखिए इस साइड में एक बोर्ड दिया गया है। तो किचन का ये पूरा मेन बोर्ड रहेगा, तो किचन की सारी लाइट इस बोर्ड से ऑपरेट होने वाली है। ठीक है, इसका देखिए पाइप ऊपर से देखिए वहाँ से ऊपर से यहाँ ड्रॉप किया हुआ है। ठीक है ना, यहाँ स्विच बोर्ड के अंदर लगाया हुआ है। और यहीं से देखिए एक पाइप उठा कर ये स्टोर है, तो स्टोर के अंदर देखिए वहाँ पे जंक्शन लगाया हुआ है। ठीक है, तो जंक्शन आपको जो हाइट है वो किसी भी हाइट पे ले सकते हैं नॉर्मली। तो वो जंक्शन हमने देखिए आठ से दस इंच की हाइट पे लिया है। ठीक है, इसके बाद में देखिए दूसरी वाली दीवार के ऊपर आ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सिंक है, तो सिंक के दिए लिए देखिए यहाँ पे नल दिए गए हैं और साथ ही देखिए यहाँ पे आरओ, तो आरओ के लिए भी यहाँ पे दो नल छोड़े हुए हैं। और सिंक के जस्ट ऊपर गीज़र का पॉइंट दिया हुआ है देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें आरओ और गीज़र के लिए लाइन छोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे हमने एक पाइप छोड़ा हुआ है, तो यहाँ पर चार मॉडल का बॉक्स लगेगा जिसके अंदर दो सॉकेट लगेंगे। तो देखिए जो गीज़र है तो गीज़र का जो पॉइंट है वो भी यहाँ से हो जाएगा। साथ ही देखिए आरओ है तो आरओ का पॉइंट भी यहाँ से हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों पॉइंट के स्विच हम दे, हम देने वाले हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ स्विच बोर्ड आ रहा है, तो वहाँ पर देखिए स्विच बोर्ड थोड़ा ऊपर है, तो वहाँ से हम इसे ऑन ऑफ नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ केवल हम सॉकेट सॉकेट लगाने वाले हैं। इसके बाद में देखिए यहाँ से पाइप लेके हमने यहाँ तक दिया है, तो यहाँ हमारा मेन स्विच बोर्ड लगेगा। इसके अंदर एक सॉकेट लगेगा, पावर सॉकेट और एक पावर स्विच लगेगा। फिर उसके बाद में देखिए दो स्विच लगेंगे वहाँ के, जो एक गीज़र के और एक आरओ का स्विच लगेगा। ठीक है, ये पाइप भी ऊपर से जंक्शन लगा के हमने यहाँ पे ड्रॉप किया हुआ है। फिर दोस्तों इसके बाद में देखिए वहाँ देखिए एग्जॉस्ट फैन के लिए वहाँ एग्जॉस्ट फैन के लिए गड्ढा किया हुआ है, तो वहाँ एग्जॉस्ट फैन के गड्ढे के लिए वहाँ पे हमने एक जंक्शन उतारा हुआ है। देखिए वहाँ पर हमने एक जंक्शन लगाया हुआ है एग्जॉस्ट फैन के लिए, या चिमनी लगाते हैं तो चिमनी भी लगा सकते हैं, उसके अंदर हमने पॉइंट ऑलरेडी छोड़ा हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में देखिए किचन की आ जाती है दूसरी वाली दीवार, तो उसके ऊपर देखिए वहाँ से बेड ड्रॉप किया हुआ है। बेड ड्रॉप करके देखिए वहाँ जंक्शन लगा हुआ है। जंक्शन लगा के देखिए यहाँ जो पॉइंट है वो हमने लिया हुआ है। ठीक है, तो इसकी जो हाइट रहेगी वो भी रहेगी चार फीट नौ इंच, और ये एक फ्रिज के लिए पॉइंट है, तो यह फ्रिज लगेगा तो इसकी चार फीट नौ इंच ले सकते हैं। और जो ये स्विच बोर्ड है, बाकी सारे स्विच बोर्ड है, तो इसकी भी हाइट है वो चार फीट नौ इंच लिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसकी कोई हाइट नहीं है, ये जैसे आपको पॉइंट मिलता है उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। जहाँ भी आपको कंडीशन मिले, आरओ का जो पॉइंट है वो उस कंडीशन में मिले, उस कंडीशन में आप लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो किचन की पूरी प्लानिंग थी। फिर दोस्तों हमने जो इस मकान का एमसीबी बॉक्स लगाया है वो लगाया है हॉल के अंदर। हॉल के अंदर जैसे ही हम एंटर करते हैं तो दरवाजे के जस्ट ऊपर हमने एमसीबी बॉक्स दिया हुआ है, क्योंकि हमें नौ इंच की दीवार वहीं पे मिल रही थी। बाकी इधर देखिए नीचे की तरफ चार इंची है, तो यहाँ देखिए ऊपर दरवाज़ा आ रहा है, इसलिए इसकी हाइट है वो फर्श से ज़्यादा है। तो इस पर अगर इस पर कोई वर्क करना है तो आपको स्टूल पे खड़ा होकर इस पर वर्क करना पड़ेगा। अगर आपको प्लेन दीवार मिल रही है कहीं पे भी हॉल में नौ इंच वाली, तो आप वहाँ पर लगा सकते हैं इसको। बाहर की साइड में अगर आपको दीवार मिल रही है तो बाहर की साइड में आप इसे लगा सकते हैं। तो इसकी जो हाइट रहेगी वो आपको ऐसी हाइट रखनी है जिससे कि आपका हाथ है वो आसानी से एमसीबी बॉक्स तक पहुँच सके और वहाँ पे आप काम कर सको, या एमसीबी को ऑन ऑफ करना है तो वहाँ से आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। ठीक है, लेकिन हमें यहाँ पर ऐसी कोई दीवार नहीं मिली, तो हमें सबसे बेस्ट लोकेशन ये मिली, तो यहाँ पर हमने इसको यहाँ पर लगाया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ सिंगल फेस थ्री फेस आप जैसा चाहे वैसा बोर्ड लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने three phase sorry single phase के लिए प्लान किया है, तो यहाँ सिंगल फेस वाला एमसीबी बॉक्स यहाँ पर लगने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो एमसीबी बॉक्स ज़्यादातर ज़्यादातर हो सके तो ऐसी जगह लगाएं जहाँ पर जो आपकी रूम की लाइन और किचन की लाइन और मेन लाइन लाने में आपको कोई तकलीफ ना हो। अगर हम इसको बाहर देते हैं एमसीबी बॉक्स को तो क्या होगा दोस्तों, ये दोनों कमरों की लाइन आपको बहुत ज़्यादा लंबी खींचनी पड़ेगी और बीच में आपको जंक्शन देना पड़ेगा। लेकिन हमने इसको सेंटर में लिया है, तो देखिए हर कमरे के लिए अलग से पाइप आया हुआ है। इसमें देखिए कितने सारे पाइप आए हुए हैं। तो देखिए हर कमरे का अलग सर्किट आया हुआ है, तो इससे बहुत वायरिंग करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहती है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आपको पाइपिंग करनी है। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।